गुड इवनिंग गाइस, आज हम english grammar के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं, वो है हमारे modal verb. Modal verb के बिना आप english नहीं बोल सकते, क्यों? एक मूवी बनाने के लिए जितना इंपॉर्टेंट हीरो रहता है, उसी तरह से एक सेंटेंसेस को बनाने के लिए modal verb बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप modal verb को इग्नोर नहीं कर सकते, आपको modal verb को अच्छे से कवर करना होगा। और आज के इस वीडियो में हम modal verb के बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को कवर करेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आप modal verb के मास्टर बन जाओगे। आपको modal verb के हर यूजेस पता होंगे, चाहे वो प्रेजेंट में क्या लगते हैं, पास्ट में क्या लगते हैं, modal verb का सही यूजेस क्या होता है, बहुत ही ईजी वे में आप समझ जाओगे, ये मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ। तो चलिए एक एक करके हम सारे modal verb को कवर करते हैं। सबसे पहले हम कवर करेंगे शुड के basic to advance uses. Should सीखेंगे, should be, should have been, should have, should have had, should have to, should have had to. ये जितने आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं सारे हम बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को कवर करेंगे। इसी तरह से आप वुड, can, could सभी को डिटेल में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम बेसिक शुड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले शुड का मतलब होता है चाहिए। चाहिए जैसे कि जब आप किसी को एडवाइस देते हो, एकदम डिटेल में आपको समझ आए, जब किसी को आप एडवाइस देते हो, किसी चीज़ की सजेशन देते हो कि भाई तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, और आपके हिंदी वाले सेंटेंसेस के एंड में चाहिए ज़रूर आएगा। आपको पढ़ाई करनी चाहिए, उसे स्कूल जाना चाहिए, मुझे पढ़ाना चाहिए, आपको अभ्यास करना चाहिए। तो ये सब जो आप बातें बोल रहे हो ना, ये किसी को एडवाइस दे रहे हो या सजेशन दे रहे हो, और आपके हिंदी वाले सेंटेंसेस के लास्ट में चाहिए आता है, तो उसमें आपको सिंपली शुड का यूज़ करना है। और एक बात आप याद रखिएगा, आपके हिंदी वाले सेंटेंस के लास्ट में चाहिए तो आएगा, बट आप मोरल ऑब्लिगेशन की बात करें, आप नैतिकता की बात करें, आप बड़ों को इज्जत देना चाहते हो, तो आप वहाँ पर ऑट टू का भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आपको मंदिर जाना चाहिए, तो एक मोरल ऑब्लिगेशन हुआ, नैतिकता वाली बात हुई, तो यहाँ पे आप ऑट टू का भी यूज़ कर सकते हो। हालांकि आप शुड का भी यूज़ कर सकते हो उसमें, बट अगर ऑट टू का भी यूज़ करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आप नॉर्मल सिचुएशन हो, आप किसी अपने दोस्त को, अपने भाई बहन को ऐसी एडवाइस दे रहे हो, तो उसमें ऑट टू लगाने की ज़रूरत नहीं है, शुड से ही आपका काम चल जाएगा। इसका स्ट्रक्चर क्या हो सकते हैं, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना होगा, उसमें आप should, should का यूज़ कीजिएगा, देन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगा और ऑब्जेक्ट यूज़ होगा। इस स्ट्रक्चर में फॉलो करते जाएंगे, सारे सेंटेंसेस बन जाएंगे। जैसे तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, ये आप किसी को एडवाइस दे रहे हो तो आप क्या बोलोगे, you should study, you should study, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए। उसी तरह से आपको वहाँ जाना चाहिए, तो ये भी आप किसी को एडवाइस दे रहे हो ना, तो आप बोलोगे you should, should आपका मॉडल हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, चाहिए के सेंस में आप शुड का यूज़ कर रहे हो, तो आप बोलोगे you should go there, आपको वहाँ जाना चाहिए, यू शुड गो देयर। तो सिंपल सेंटेंसेस बन जाते हैं, बहुत ईजी है।
आप इसी तरह से बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हो, उसे अंग्रेजी बोलनी चाहिए। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और अभी तुरंत इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए ताकि मैं एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवाते जाऊंगी। आप तुरंत उसका आंसर दे दीजिएगा और आपको इसकी रिवाइज भी हो जाएगी। और इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो कॉपी में नोट्स बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस मेरी बातों को सुनना है, समझना है और जो मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ उसे सॉल्व करना है। चलिए नेक्स्ट देखें। अब है हमारे शुड बी। शुड बी का मतलब होता है होना चाहिए। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, बी का मतलब ही होना होता है, बी का मतलब होता है होना। तो शुड के साथ अगर बी लगा देते तो होना चाहिए आपका सेंस आएगा। एग्जाम्पल रहेंगे, मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए। देखिए ये सेंस कब निकलता है, मान लीजिए आप और आपके फ्रेंड कहीं घूमने गए हो, ठीक है, तो आपका फ्रेंड आपसे पूछ रहा है कि तुम्हारा भाई अभी कहाँ हो सकता है। सो आप बोल रहे हो कि मेरे भाई को अभी स्कूल में होना चाहिए। स्कूल का टाइमिंग हो रहा बारह बज रहे हैं, अभी स्कूल का टाइम है, स्कूल में होना चाहिए मेरे भाई को। सब्जेक्ट को कहाँ होना चाहिए, स्कूल में होना चाहिए। तो आप हमेशा याद रखिएगा, जब आप सब्जेक्ट के कहीं होने या कुछ होने की बात करें, जैसे मेरे भाई को घर पर होना चाहिए, उसे स्कूल में होना चाहिए, पापा को ऑफिस में होना चाहिए, तो कहीं होने की बात करें ना, सब्जेक्ट के कहीं होने की आप बात करो तो वहाँ शुड बी का यूज़ कर सकते हो। और एक सिचुएशन, जब किसी सब्जेक्ट को कुछ होने, तुम्हें एक डॉक्टर होना चाहिए, आपको एक टीचर होना चाहिए, आपको एक अच्छा अध्यापक होना चाहिए, तो किसी चीज़ को कुछ होना चाहिए, जो सब्जेक्ट है उसे कुछ होना चाहिए, तो वैसे सेंस में भी आप क्या यूज़ कर सकते हो, शुड बी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप शुड बी समझ सकते हो। तो मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए, इस सेंटेंसेस को आप सिंपली बना दोगे, my brother should be, my brother should be in the school, my brother should be in the school, मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए, my brother should be in the school. Next है, राम को घर पर होना चाहिए। राम की पोजीशन कहाँ होना चाहिए, घर पर होना चाहिए। उस स्टेट ऑफ बीइंग की बात कर रहे हैं इसमें, ठीक है। सब्जेक्ट को कहाँ होना चाहिए, घर पर होना चाहिए। तो हम बोलेंगे राम शुड बी। जब किसी सब्जेक्ट के कहीं होने या कुछ होने की बात करोगे तो वहाँ शुड बी का यूज करोगे। तो राम को घर पर होना चाहिए, Ram should be at home. Next है, पापा को ऑफिस में होना चाहिए। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। मैं आपको जो समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि जो modal verb है ना उसके हिंदी मीनिंग आपको सिमिलर देखने को मिल जाएंगे। हो सकता है कुड बी का भी मतलब होता है, कैन बी का मतलब भी होता है, यानी कि दोनों का हिंदी मीनिंग सेम होता है, बट अलग अलग सिचुएशन में यूज़ किया जाता है। तो मैं जो आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ आप उसे समझिए, मेरी बातों को समझने की कोशिश कीजिए, सिर्फ रटने से कुछ नहीं होगा, आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखें। अब है हमारे should have been. Should have been का मतलब होता है होना चाहिए था। अभी हम लोगों ने क्या देखा था, शुड बी का, शुड बी देखा था ना, होना चाहिए, सब्जेक्ट को कुछ या कहीं होना चाहिए। जब उसका पास्ट अब बनाओगे, सब्जेक्ट को कहीं होना चाहिए था, होना चाहिए था, तो वो पास्ट आपके शुड बी के पास्ट आपके क्या हो जाएंगे, should have been हो जाएंगे, यानी कि प्रेजेंट में should be, पास्ट में should have been. इस एग्जाम्पल मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए था, होना चाहिए था, बट है तो नहीं, तो सेंटेंसेस में आप क्या बोलोगे, माय ब्रदर, मेरे भाई को कहाँ होना चाहिए था, स्कूल में होना चाहिए था, तो हम बोलेंगे my brother should have been, should have been, been लगा देते हो तो यहाँ पर क्या हैव बीन लगा देते हो तो ये पास्ट में चला जाता है, in the school, in the school. तो हमारा सेंटेंस है क्या बन जाएगा, my brother should have been in the school, मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए था। इसमें कोई एक्शन नहीं होता है क्योंकि आप कोई एक्शन कर ही नहीं रहे हो, इसमें कोई काम हो ही नहीं रहा है। यहाँ हम बोल रहे सब्जेक्ट को कहीं होना चाहिए था, कोई एक्शन नहीं हो रहा, नो वर्क, ठीक है, विदाउट वर्ब। राम को घर पर होना चाहिए था, तो आप इस सेंटेंसेस को बना सकते हो, Ram should have been, Ram should have been at home, Ram should have been at home, Ram को घर पर होना चाहिए था। नेक्स्ट है पापा को ऑफिस में होना चाहिए था। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए आगे देखिए, अब है हमारे should have. Should have का यूज होता है पास होना चाहिए या चाहिए था। प्रेजेंट में आपने चाहिए देखा ना, जब आप किसी को एडवाइस देते हो कि आपको ये काम करना चाहिए, उसे जाना चाहिए, उसे ये करना चाहिए, उसे वो करना चाहिए, मतलब किसी को एडवाइस देते हो प्रेजेंट में, तो वहाँ शुड का यूज़ कीजिएगा। बट अगर पास्ट में आप एडवाइस देते हो कि तुम्हें वो कार्य कर लेना चाहिए था, आपको पढ़ाई करना चाहिए था, उसे स्कूल जाना चाहिए था, तो लास्ट में था जा रहा है, यानी कि उसमें एडवाइस तो आप दे रहे हो लेकिन पास्ट में दे रहे हो, तो वहाँ पर should have का यूज़ कीजिएगा। और याद रहे क्या, अ, ये जो should have है ना, दो कंडीशन में आपका यूज़ होता है। एक होता है विदाउट वर्ब, जिसमें कोई वर्ब नहीं होता है, ठीक है, तो आपके हिंदी वाले सेंटेंस पास होना चाहिए। राम के पास पैसे होने चाहिए, आपके पास एक कार होनी चाहिए, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। तो चाहिए तो आ रहा, आपके पास कुछ होना चाहिए, ऐसा सेंस आएगा, तो वहाँ पर एक्शन नहीं होगा, विदाउट वर्ब आप उसका यूज़ कीजिएगा। बट अगर चाहिए था आएगा कि आपको वहाँ जाना चाहिए था, तो था आ रहा पास्ट में आप एडवाइस दे रहे हो, तो इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लग जाएगा। देखिए should have के बाद अगर आपको नाउन देखने को मिल रहा है, यानी कि पास होना चाहिए वाला सेंस आ रहा, लेकिन अगर should have के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आ रहा, यानी कि आपका हिंदी वाला सेंटेंस चाहिए था आ रहा, ठीक है, क्योंकि should have के साथ अगर वर्ब का थर्ड फॉर्म आप यूज कर देते हो तो चाहिए था का सेंस आएगा। एग्जाम्पल देखिए, आपके पास पैसे होने चाहिए, पास होने की बात करें विदाउट वर्ब रहेगा, आपके पास पैसे होने चाहिए, you should have money, you should have money, आपके पास पैसे होने चाहिए। अगर आप चाहिए था वाले सेंस निकाल रहे हैं, आपको वहाँ जाना चाहिए था। आप एडवाइस दे रहे हो पास्ट में कि आपको वहाँ जाना चाहिए था, तो आप क्या बोलोगे? You should have. Should have का तो आप यूज़ करोगे चाहिए था के सेंस में, बट उसके साथ वर्ब आएगा, वो भी वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा, गॉन देयर। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा you should have gone there, आपको वहाँ जाना चाहिए था। ठीक है, तो विदाउट वर्ब कैसे सेंटेंसेस आएंगे, विद वर्ब कैसे सेंटेंसेस आएंगे, समझ में आ गए। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए, उसे प्रैक्टिस करना चाहिए था। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए आगे देखिए। अब देखिए आप अभी देखिए ना, पास होना चाहिए विदाउट वर्ब के साथ आप यूज किए थे तो उसमें क्या था, should have था। बट अगर आप should have के साथ हैड भी यूज कर देते हो, हैड क्या होता है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म होता है ना, हैव का सेकेंड फॉर्म, हैव का सेकेंड फॉर्म हैड होता है ना। तो जब आप हैव के साथ हैड भी यूज कर देते हो तो वो पास्ट में चला जाता है। पास होना चाहिए था, आपके पास पैसे होने चाहिए थे, राम के पास दिमाग होना चाहिए था, उसे उसके पास घर एक होना चाहिए था, इस तरह से पास्ट में कुछ होना चाहिए था। एग्जाम्पल, आपके पास पैसे होने चाहिए थे, थे वो बोल रहा है। अगर प्रेजेंट में बोलते तो हम क्या बोलते, अगर प्रेजेंट की बात करते तो हम क्या बोलते, हम बोलते you should have money, you should have money, but ये तो पास्ट है तो हम बोलेंगे you should have had. ठीक है, पास्ट है तो हैव के साथ हैड भी लगा देंगे और मनी का यूज करेंगे, तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा you should have had money, आपके पास पैसे होने चाहिए थे। आपके पास एक बाइक होनी चाहिए थी, आपके पास एक बाइक होनी चाहिए थी, पास्ट की आप बात बता रहे हो तो आप बोलोगे you should have had a bike, you should have had a bike, आपके पास एक बाइक होनी चाहिए थी। नेक्स्ट है उसके पास एक कार होना चाहिए था, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो प्रेजेंट में पास होना चाहिए जब आएगा तो should have, अब पास्ट में पास होना चाहिए था आएगा तो should have had. ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब ध्यान दीजिए, अब आपका आगे should have के साथ टू यूज कर देते हैं। ठीक है, should have के साथ टू भी यूज होता है, तो आपके हिंदी वाले सेंटेंस करना ही चाहिए, आपको पढ़ना ही चाहिए, उसे स्कूल जाना ही चाहिए, आपको समझना ही चाहिए, उसे मेरी बातों को सुनना ही चाहिए। मतलब कोई काम में आप फोर्स दे रहे हो ना कि उसे वो करना ही चाहिए, करना चाहिए अलग बात हो गया, शुड का यूज करेंगे, बट आप करना ही चाहिए बोल रहे हैं, थोड़ा फोर्स दे रहे हो सेंटेंस पे, तो वहाँ पे should have to use कर देंगे। ठीक है, अब देखिए डिफरेंस एकदम समझना है। अगर, अ, एकदम सेंटेंसेस को बारीकी से मैं आपको डिफरेंस के साथ समझाती हूँ। तो अब मैंने क्या बोला था, करना ही चाहिए आएगा तो should have to use करेंगे। आपका सेंटेंस है आपको पढ़ना चाहिए, इसमें ही आ रहा क्या? नहीं आ रहा ना, सिंपल सेंटेंस है आपको पढ़ना चाहिए, तो आपको पढ़ना चाहिए इस सेंटेंसेस को आप सिंपली बोलोगे you should Study, you should study, आपको पढ़ना चाहिए, you should study. क्योंकि यहाँ पर ही चाहिए नहीं है, इस सेंटेंस में फोर्स नहीं दे रहा है, इसीलिए शुड, सिर्फ शुड का यूज़ किए। नेक्स्ट सेंटेंस, आपको पढ़ना चाहिए था। अब यहाँ चाहिए था, हम पास्ट की बात कर दी ना, चाहिए था, तो पास्ट में क्या यूज़ करते हैं, should have का यूज़ करते हैं। तो हम बोलेंगे you should have study, you should have studied. Past में वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है, you should have studied, आपको पढ़ना चाहिए था। बट अगर आप बोलो आपको पढ़ना ही चाहिए, अब इस सेंटेंस में फोर्स दे रहे हैं ना, आपको पढ़ना ही चाहिए, तो इस सेंटेंस में आप यूज़ कीजिएगा you should have to, इसमें हैव टू का यूज़ हो जाएगा, you should have to study. तो ये डिफरेंस आपको समझना है। सिंपली अगर हो आपको पढ़ना चाहिए तो you should study, आपको पढ़ना चाहिए था you should have studied, आपको पढ़ना ही चाहिए you should have to study. ठीक है, डिफरेंस आपको समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट देखें। अब है should have had to. Should, should अभी हम लोगों ने देखा, क्या देखा, should have to देखा ना, अब हम देख रहे हैं should have had to. तो हैड जब भी लग जाता है आपके किसी भी सेंटेंस में, किसी भी modal verb में हैड अगर लग जाता है तो वो पास्ट में चला जाता है, जैसे करना ही चाहिए था। अगर आप should have to को देखते हैं, सिर्फ should have to को देखते हैं तो करना ही चाहिए, ऐसा सेंटेंस आ रहा था ना, करना ही चाहिए। बट अगर should have had to use करते हैं, हैड भी यूज़ करते हैं, तो था भी आपका आ जाएगा, पास्ट में काउंट आएगा। ठीक है, जैसे आपको पढ़ना ही चाहिए। अब इसमें अब मैंने था लगाया क्या, नहीं लगाया ना, इसमें मैंने था नहीं लगाया, तो इस सेंटेंसेस को हम कैसे बनाएंगे, अगर था रहेगा तो अलग, इसमें था नहीं लगाया मैंने, तो इस सेंटेंसेस को हम बोलेंगे you should have, you should have to study, you should have to study. इसमें था नहीं था ना, इसमें था लगा है, नहीं लगा है, इसलिए should have to का यूज़ किए। नेक्स्ट सेंटेंस, उसे जाना ही चाहिए था, अब था आ गया ना, तो इस सेंटेंसेस को आप बनाओगे you should have had, you should have had to go there, you should have had to go there, उसे जाना ही चाहिए था। तो जब हम प्रेजेंट में बात की तो should have to का यूज़ किए, जब पास्ट में कर दिए तो should have had to का यूज़ कर दिए। ठीक है, डिफरेंस समझ में आ गया। उस आपको प्रैक्टिस करना ही चाहिए था, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो गाइस, जैसा मैंने आपको बोला था कि शुड में जितने यूजेस मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को हम लोगों ने सीख लिया। I hope आपको सभी समझ में आया होगा। अगर आपको एक बार में नहीं समझ में आता है तो आप दोबारा वीडियो को देखिए, क्योंकि पीडीएफ तो आपको मिल जाएगी, बट जो मैं आपको मुंह से समझा रही हूँ, जो मैं समझा रही हूँ वो पीडीएफ में समझाया हुआ नहीं है, बस सेंटेंसेस को ट्रांसलेट किया गया है। तो अगर आपको समझना है तो वीडियो को बार-बार देखिए जब तक आपको समझ में नहीं आ रहा। उसके बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप पीडीएफ से बहुत सारे सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर सकते हो। चलिए अब शुड कंप्लीट होगा, अब नेक्स्ट modal verb में चलते हैं। अब है हमारे modal verb वुड। वुड का यूज करते हैं बहुत सारे कंडीशन में। वुड का यूज़ आप तीन कंडीशन में कर सकते हैं। सिर्फ वुड अकेला ये वुड है, इसका यूज़ आप तीन कंडीशन में करोगे। उसके बाद would be, would have, would have to, would have had to, इतने सारे यूजेस आप कवर करोगे। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि वुड का यूज़ तीन कंडीशन में कैसे किया जाता है। पहला कंडीशन है हमारा वुड का, जो ये विल है ना, विल का पास्ट फॉर्म में हमारा क्या होता है, वुड होता है। अगर आप विल का यूज़ फ्यूचर में गा गे गी के लिए करते हो, गा गे और गे इनके लिए करते हो ना, किसके लिए, फ्यूचर में के लिए करते हो। लेकिन जब आपको फ्यूचर की बात प्रेजेंट में करनी हो, फ्यूचर की बात आपके हिंदी वाले सेंटेंस में गागे ही आएगा, वो जाएगा, वो खेल रहा होगा, मतलब आपके हिंदी वाले सेंटेंस में गागे की तो आएगा, बट वो प्रेजेंट का सेंटेंस होगा, तो वहाँ पे आपको वुड यूज़ करना है, ना कि विल। विल का यूज़ सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर के लिए किया जाता है, बट अगर प्रेजेंट की बात करो तो वुड का यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल के थ्रू मैं बताऊंगी। सेकेंड है रिक्वेस्ट करने के लिए। आप किसी से रिक्वेस्ट करते हो कोई काम करवाने के लिए, तो वहाँ पे आप will, वुड का यूज़ कर सकते हो। आप बोलोगे मैम कुड और मे का भी तो यूज़ किया जाता है रिक्वेस्ट करने के लिए। बिल्कुल, कुड और मे का भी यूज़ किया जाता है रिक्वेस्ट करने के लिए। सबसे ज़्यादा पोलाइट शो करते हैं हमारे कुड, उसके बाद हमारे वुड एंड थर्ड हमारे मे। यानी कि सबसे ज़्यादा पोलाइटली रिक्वेस्ट करनी हो तो वुड का यूज़ कीजिए, वो मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगी। वुड का यूज़ उसके बाद फिर मे, ठीक है। थर्ड है चॉइस के लिए। आप किसी की चॉइस, उसकी पसंद, उसके प्रेफरेंस को पूछोगे तो वहाँ भी आपको क्या यूज़ करना है, वुड का यूज़ करना है। और पास्ट हैबिट बताने के लिए भी हम वुड का यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले वुड का यूज़ करेंगे पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए। आप किसी से पोलाइटली रिक्वेस्ट करते हो ना, विनम्र निवेदन, जैसे कृपया आप यहाँ आएंगे। आप बहुत पोलाइटली किसी से बोल रहे हो कृपया आप यहाँ आएंगे, तो आप क्या बोलोगे, would you please come here, would you please come here, कृपया आप यहाँ आएंगे, would you please come here. या फिर नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या आप दरवाज़ा खोलेंगे, कृपया आप दरवाज़ा खोलेंगे। तो इस सेंटेंसेस को आप भी बोलोगे वुड यू प्लीज़ का यूज़ करना है, ठीक है। आपको इस सेंटेंसेस बनाने के लिए वुड यू प्लीज़ का यूज़ कीजिएगा। देन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, खोलना को हम ओपन बोलते हैं, ओपन का फर्स्ट फॉर्म क्या खोलना है, डोर, द डोर, ठीक है। तो आपको यही स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। सबसे वुड यू प्लीज़ सबसे पहले यूज़ करना है, देन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आपके जो ऑब्जेक्ट बच जाते हैं वो ऑब्जेक्ट यूज़ कर दीजिएगा। उसी तरह से कृपया आप धीरे बोलेंगे, इस सेंटेंसेस को भी आप फ्रेम करना। कृपया आप मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आएंगे, would you please bring me a glass of water for me. इस तरह से आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखें। अब वुड का यूज़ है चॉइस पूछने के लिए। आप वुड का यूज़ किसी के चॉइस पूछने के लिए भी करते हैं, पसंद पूछने के लिए। आप ऐसा सेंटेंस बोलते होंगे ना, तुम मेरी मदद करना पसंद करोगे? तो ऐसा मतलब आप किसी की इच्छा पूछो कि तुम्हें मेरी मदद करने में इच्छा है तो बोलो, नहीं तो मैं दूसरे से मदद ले लूँगा। तो आप उसे पूछ रहे हैं कि क्या तुम मेरी मदद करना पसंद करोगे, उसकी चॉइस, उसकी पसंद को आप पूछ रहे हो, ठीक है। तो आप इस सेंटेंसेस को बोलोगे वुड यू लाइक। जब आप किसी की पसंद पूछते हो तो उसमें वुड यू लाइक का आप यूज़ करोगे। क्या यूज़ करोगे? Would you like to help me, would you like to help me, क्या आप मेरी मदद करोगे? Would you like to help me. आप यहाँ बैठना पसंद करोगे, आप यहाँ बैठना पसंद करोगे, तो यहाँ भी वुड यू लाइक का आप पहले यूज़ कीजिएगा, बोलिएगा would you like, then verb का फर्स्ट फॉर्म यूज़ कीजिएगा to sit, to sit here, to sit here. अब बोलोगे मैम यहाँ टू क्यों यूज़ करते हैं? देखिए यहाँ पे मैंने आपको एक्शन वर्ब वाली वीडियो में बताया था ना, जब भी कोई वर्ब में ना आपको देखने को मिले तो वहाँ वर्ब से पहले आपको टू का यूज़ करना है। ये मैंने आपको एक्शन वर्ब वाली वीडियोस में बता रखी हूँ, आप उसे ज़रूर विजिट कीजिएगा, ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। यहाँ भी करना पूरा आ रहा था ना, इसीलिए हेल्प के पहले टू का यूज़ किए, वर्ब के पहले टू का यूज़ किए। तो जहाँ भी आपको पूरा देखने को मिले, करना, खाना, पीना पूरा देखने को मिले, तो वहाँ पे वर्ब से पहले आपको टू का यूज़ करना होगा, ठीक है। तो would you like to sit here, आप यहाँ बैठना पसंद करोगे। नेक्स्ट है, आप कॉफ़ी लेना पसंद करोगे, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना। चलिए दो यूजेस देख लिए। पास्ट हैबिट को बताने के लिए भी वुड का यूज़ कर देंगे, लेकिन आप बोलेंगे मैम पास्ट हैबिट के लिए तो हम ज़्यादातर यूज टू का यूज़ करते हैं। यूज्ड टू भी हमारा modal verb है, ठीक है। यूज टू भी हमारा modal verb है, modal verb के रूप में इसका यूज़ करते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, ठीक है। वो तो बात अलग रह गई। तो पास्ट हैबिट जब आपको ऐसे सेंटेंसेस बोलते होंगे ना, पास्ट मतलब बीते हुए कल की बात आप बताते हो, मैं स्कूल जाया करता था, मैं उससे मिला करता था, मैं बचपन में टेनिस खेला करती थी, मतलब पास्ट में आप कोई काम करते थे, किया करते थे पास्ट में, तो वैसे वाले सेंटेंसेस में आपको यूज़ करना है वुड का, या फिर आप यूज्ड टू का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ज़्यादातर अगर आपको पास्ट हैबिट शो करनी हो तो आप यूज्ड टू का यूज़ करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, बट कभी-कभी अगर आप बुक पढ़ते हो तो वहाँ वुड का यूज़ अगर आप देख लेते हो तो कंफ्यूज नहीं होना है। वुड का मतलब है पास्ट हैबिट शो करने के लिए किया जाता है, ठीक है। चलिए सेंटेंसेस बनाते हैं। जब वो यहाँ था वो मुझसे बात करता था, तो जब वो यहाँ था तो पास्ट की हैबिट बता रहे ना, जब वो यहाँ था मुझसे बात करता था पास्ट में, तो जब वो वहाँ, जब वो यहाँ था तो इस सेंटेंसेस को आप बोलोगे when he was here, when he was here, जब वो यहाँ था वो मुझसे बात किया करता था। बोलेंगे he would talk to me, he would talk to me, वो मुझसे बात किया करता था। When he was here he would talk to me, जब वो यहाँ था मुझसे बात किया करता था। नेक्स्ट डे मैं अपने बचपन में टेनिस खेला करती थी। बचपन की बात मैं बता रही हूँ ना, बचपन में मैं खेला करती थी, तो इस सेंटेंसेस को हम बोलेंगे I would Play. I would play tennis. I would play tennis in my childhood. I would play tennis in my childhood. मैं अपने बचपन में टेनिस खेला करती थी। या फिर आप वुड को रिप्लेस करके यूज्ड टू का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप बोल सकते हो I used to play tennis in my childhood. मैं अपने बचपन में टेनिस खेला करती थी, ठीक है। नेक्स्ट डे वह स्कूल जाया करता था। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो वुड के तीनों यूजेस हम लोगों ने कवर कर लिया। चलिए अब नेक्स्ट देखें। अब है Would be. Would be का मतलब होता है कर रहा होगा। बी लगा देते तो कंटिन्यूटी को शो करता है। वह जा रहा होगा, वह खेल रहा होगा। तो आप बोलोगे मैम यहाँ पर गा गे गी आ रहा, तो ये फ्यूचर का हो गया, विल लगाना पड़ेगा, क्योंकि विल में भी तो हम यूज करते हैं ना, रहा है, कोई कंटिन्यू काम हो रहा है तो वहाँ पे विल भी लगाते हैं, राइट। आपने आपने टेंस सीखा है ना, तो कोई काम कंटिन्यू चलता है तो विल भी लगाते हैं। बट यहाँ पे आप फ्यूचर की बात नहीं कर रहे हो, आप यहाँ प्रेजेंट की बात कर रहे हो, इसलिए आपको वुड भी लगाना है। सेंटेंसेस के थ्रू समझते हैं, ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। वह स्कूल जा रहा होगा। आप आने वाले फ्यूचर की अगर बात करते हो कि फ्यूचर वाले दिन में वह स्कूल जा रहा होगा, तो वहाँ विल बी वर्ब के फोर्थ फॉर्म के साथ आप यूज़ कर दीजिएगा। बट यहाँ पे आपका प्रेजेंट शो कर रहा है। कैसे शो कर रहा है? वह स्कूल जा रहा होगा। मान लो आप मेरे फ्रेंड है, ठीक है, आप मुझसे मिलने के लिए मेरे घर आए, अब हम दोनों बातें कर रहे हैं, तो अब मैंने पूछा कि आपका भाई क्या करता है, आपका भाई आजकल स्कूल जा रहा है या नहीं? तो आप बोल रहे हैं कि दस तो बज गए हैं, मेरे भाई अभी स्कूल जा रहा होगा। तो प्रेजेंट में आप बोल रहे हैं उस वक्त वो जा रहा होगा ना, दस बजे स्कूल का टाइमिंग है तो वो दस बजे ही जाएगा। प्रेजेंट में बोल रहे हो, आने वाले समय की बात नहीं कर रहे हो, आप प्रेजेंट में बोल रहे हो। आप मेरे साथ बात कर रहे हो और बोल रहे हो कि मेरा भाई अभी स्कूल जा रहा होगा, स्कूल का टाइमिंग हो गया है। तो ये तो प्रेजेंट की बातें हुई। तो यहाँ विल भी लगाने की गलती बिल्कुल भी मत करना, यहाँ वुड भी लगेगा। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा he would be going to school. Verb का फोर्थ फॉर्म ही लगेगा, ठीक है, going to school. He would be going to school, वह स्कूल जा रहा होगा प्रेजेंट में, ठीक है। आई होप मैंने जो आपको समझाने की कोशिश की आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगा या नहीं लगा, आपको समझ में आया या नहीं। नेक्स्ट है वे लोग खेल रहे होंगे। तो आप प्रेजेंट में बोल रहे हैं कि वे लोग खेल रहे होंगे, जिस वक्त आप बोल रहे हैं उस वक्त वो खेल रहे होंगे, ऐसे आप बोल रहे हैं, ठीक है। तो वुड यूज़ करेंगे, हम बोलेंगे they would be playing, they would be playing, वह खेल रहे होंगे। टीना सो रही होगी, सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए आगे देखें। अब है would have. Would have का यूज़ करते हैं चुका होगा का सेंस में। ये भी आपका प्रेजेंट का सेंटेंस होगा। चलिए सेंटेंसेस के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ। पापा ऑफिस से आ चुके होंगे। अब आप स्कूल में हैं, मैंने आपसे पूछा कि आपके पापा भी कहाँ हो सकते हैं, तो आप बोल रहे हैं कि पापा के दस, पापा के चार बजे ऑफिस पापा का एक बजे ऑफिस का काम ख़त्म हो जाता है तो वो हमेशा तो घर आ जाते हैं, तो पापा आ चुके होंगे। क्या बोल रहे हैं? पापा आ चुके होंगे, एक बज चुका है, पापा आ चुके होंगे। तो होगा तो आपके सेंटेंस में आ रहा है, लेकिन आप प्रेजेंट में बोल रहे हो ना कि प्रेजेंट में पापा घर आ चुके होंगे, तो इस सेंटेंसेस में would have का यूज़ करेंगे वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। देखिए सेंटेंस कैसे बनेंगे, हम बोलेंगे पापा, यहाँ पर फादर का भी यूज़ कर देते हो तो कोई बात नहीं, पापा का भी यूज़ करते हो तो कोई बात नहीं। पापा would have, कम का थर्ड फॉर्म कम ही हो जाता है, फ्रॉम ऑफिस, फ्रॉम ऑफिस। तो हमारा सेंटेंस हो गया पापा would have come from office, पापा ऑफिस से आ चुके होंगे। नेक्स्ट वो खेल चुका होगा तो हम बोलेंगे he would have, he would have played, he would have played, वह खेल चुका होगा। तो आपको ये बात समझनी है कि प्रेजेंट में अगर कोई काम कर चुका होगा, प्रेजेंट की आप बात कर रहे हो तो वहाँ वुड भी यूज़ करोगे वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ, ठीक है। नेक्स्ट डे वह स्कूल जा चुकी होगी, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। I hope आपको ये भी समझ में आ गया कि इसका यूज़ कैसे करना है। अब है would have to, to use कर देते हैं यानी कि पड़ता होगा, मतलब कोई काम आपको करना पड़ता होगा प्रेजेंट में, उसे गाना गाना पड़ता होगा, टी-, रिया को टीवी देखना पड़ता होगा। देखिए सेंटेंस कैसे हैं, टीना को खाना बनाना पड़ता होगा। मान लीजिए टीना आपकी फ्रेंड है, आप टीना के घर गए और टीना उस वक्त खाना बना रही थी, तो आपने टीना को खाना बनाते हुए देखा और अपने मन में ये सोच, आपने, आप मन ही मन ये सोचने लगे कि टीना को खाना बनाना पड़ता होगा हमेशा। आपको टीना ये नहीं बोली कि मैं हमेशा खाना बनाती हूँ, आपको टीना ने कुछ नहीं बोला, आपने टीना को एक बार खाना बनाते हुए देखा और अपने मन में ये सोचने लगे, ये कल्पना करने लगे, ये इमेजिनेशन करने लगे कि टीना को खाना बनाना पड़ता होगा। आप खुद ही खुद सोचने लगे, टीना को कुछ बोलने का ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसे वाले सेंटेंसेस में would have to का यूज़ करेंगे जिसमें आप सोचने लगते हो कि उसे वो काम करना पड़ता होगा, राम को पढ़ाना पड़ता होगा, उसे स्कूल जाना पड़ता होगा, उसे रोज़ ऑफिस का काम करना पड़ता होगा। मतलब आपने एक बार देखा और अपने मन में ये प्रतिक्रिया बना ली, ये आप सोचने लगे कि उसे हमेशा ये काम करना पड़ता होगा, ठीक है। तो उसमें would have to का यूज़ करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, क्योंकि जब भी आप हैव के साथ टू यूज़ कर देते हो तो टू के बाद आने वाला वर्ब हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहता है। जैसे टीना को खाना बनाना पड़ता होगा, आप इस सेंटेंसेस को बोलोगे Tina would have to, Tina would have to cook the food, Tina would have cook the food, Tina को खाना बनाना पड़ता होगा। राम को पढ़ाना पड़ता होगा तो आप क्या बोलोगे, Ram would have, Ram would have to teach, Ram would have to teach, Ram को पढ़ाना पड़ता होगा।
नेक्स्ट है रिया को कर, काम करना पड़ता होगा, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। I hope आपको समझ में आ गए कि इसके कैसे मीनिंग निकलते हैं। अब लास्ट वुड के यूजेस है would have had to. अभी आपने देखा ना, would have to पड़ता होगा, प्रेजेंट में कोई काम करना पड़ता होगा। जब उसका पास्ट आप बनाओगे would have had to use करोगे, पड़ा होगा, रिया को खाना बनाना पड़ा होगा पास्ट में, प्रेजेंट में नहीं। प्रेजेंट के लिए आप would have to का यूज़ करोगे, बट अगर पास्ट की आप बात करोगे तो would have had to का यूज़ करोगे। एग्जाम्पल, टीना को खाना बनाना पड़ा होगा, पड़ा होगा बोल पड़ता होगा और पड़ा होगा, बहुत डिफरेंस है, ठीक है, एकदम ध्यान से समझना है। तो आप बोलोगे Tina would have had, Tina would have had to cook the food, Tina would have had to cook the food, Tina को खाना बनाना पड़ा होगा। नेक्स्ट है राम को पढ़ाना पड़ा होगा, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो इसी के साथ वुड के भी सारे यूजेस हम लोगों ने कवर कर लिया। I hope आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट यूजेस को देखते हैं। नेक्स्ट modal verb है हमारे कैन। कैन का यूज हम बहुत सारे कंडीशन में कर सकते हैं। बेसिक टू एडवांस क्या क्या है, can, can be, can have, can have had, can have to, can have had to. ये सारे यूजेस को हम कैन के समझेंगे। चलिए पहले स्टार्टिंग बेसिक से करते हैं। कैन का मतलब होता है सकता है। जब आप किसी की एबिलिटी, उसकी कैपेसिटी, उसकी क्षमता को बताओगे तो वहाँ पर कैन का यूज़ करेंगे। आप ऐसे सेंटेंसेस बोलते होंगे ना, आप इंग्लिश बोल सकते हैं, आप वहाँ जा सकते हैं, आप अच्छी पढ़ा सकते हैं, आपका कॉन्फिडेंस अच्छा है, आप इंग्लिश अच्छा बोल सकते हैं। मतलब किसी की क्षमता बता रहे हो, किसी की एबिलिटी आप बता रहे हो, तो उसमें आपको कैन का यूज़ करना है, ठीक है। जैसे मैं पढ़ सकता हूँ, मेरे अंदर ये एबिलिटी है पढ़ने की, मैं पढ़ सकता हूँ, तो आप इस सेंटेंस को बोलोगे I can read, I can read, मैं पढ़ सकता हूँ, I can read. बहुत ही ईजी सेंटेंस बनते हैं, आप एकदम आराम से समझ जाओगे। तुम यह कर सकते हो, तुम्हारे अंदर ये एबिलिटी है, तुम ये कर सकते हो, तो आप बोलोगे you can do it, you can do it, तुम ये कर सकते हो, यू कैन डू इट। मैं ये कर सकता हूँ, आई कैन डू इट। वह ये कर सकते हैं, he can, she can do it. इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस आप बना सकते हो सब्जेक्ट चेंज करके। नेक्स्ट है मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, नेगेटिव सेंटेंस, बस नॉट का यूज़ कर देना है। तो इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए नेक्स्ट कैन के यूजेस को देखते हैं। अब है कैन के साथ अगर बी लगा देते हैं तो हो सकता है, क्योंकि बी का मतलब भी होता है होना, है ना, बी का मतलब भी होना होता है, तो कैन बी लगा दिए तो हो सकता है। जैसे राहुल घर पर हो सकता है, इसमें भी कोई एक्शन नहीं होता है, आप सब्जेक्ट के कहीं होने की बात करते हो। राहुल घर पर हो सकता है, पापा ऑफिस में हो सकते हैं, राम स्कूल में हो सकता है, मम्मी किचन में हो सकती है, मतलब सब्जेक्ट कहीं हो सकता है, ऐसा आप बता रहे हो तो वहाँ पर कैन बी का यूज़ करेंगे। जैसे राहुल घर पर हो सकता है, आप बोलोगे Rahul can be at home, Rahul can be at home, Rahul घर पर हो सकता है। पापा ऑफिस में हो सकता है, पापा can be in the office, इसमें कोई एक्शन नहीं होता। पापा can be in the office. Rohan classroom में हो सकता है, Rohan can be in the classroom, Rohan can be in the classroom. Next देखें, अब है can have, मत, can have मतलब पास हो सकता है, can have had मतलब पास हो सकता था। मतलब सिर्फ हैव आप यूज करते हो तो ये प्रेजेंट के हो जाते हैं, ये हमारे प्रेजेंट में वर्क करेंगे, और जब इसमें आप हैड यूज कर देते हो तो ये हमारे पास्ट हो जाते हैं, पास हो सकता था पास्ट में। जैसे एग्जाम्पल है, उसके पास एक कार हो सकता है, है बोल रहे प्रेजेंट के आप बोल रहे हो ना, उसके पास एक कार हो सकता है, प्रेजेंट के आप बोल रहे हो, तो आप बोलोगे he can have a car, he can have a car, उसके पास एक कार हो सकता है। उसके पास एक बुक हो सकता था, पास्ट की बात करें हो सकता था, तो हम इसमें हैड लगा देंगे, हम बोलेंगे he can have had, he can have had a book, he can have had a book, उसके पास एक बुक हो सकता था। उनके पास एक बाइक हो सकता है, इन सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो जब प्रेजेंट में कुछ हो सकता है पास्ट तो can have, past में आपके पास कुछ हो सकता था तो can have had. Next है can have to. Can have to का मतलब होता है पढ़ सकता है, पढ़ सकता है, और can have had to का मतलब पढ़ सकता था। जैसे आपको शादी में जाना पड़ सकता है, ये आपके प्रेजेंट के हो गए और ये आपके पास्ट के हो गए, इसमें पास्ट के आपके शो अप करेंगे क्योंकि ये है, है यहाँ पर है, है और यहाँ पर था है, इससे आप पहचान सकते हो। जैसे आपको शादी में जाना पड़ सकता है, अब ये कंफर्म नहीं है आपको जाना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, ये कंफर्म नहीं है, बट हम बता रहे हैं कि आपको इस शादी में जाना पड़ सकता है। तो आप इस सेंटेंसेस को बोलोगे you can have to, you can have to go to wedding, go to a wedding, you can have to go to a wedding, आपको शादी में जाना पड़ सकता है प्रेजेंट में। अगर पास्ट में बोले राम को स्कूल जाना पड़ सकता था, पास्ट की बात करें, राम को स्कूल जाना पड़ सकता था, तो हम बोलेंगे Ram can have had to, Ram can have had to go to school, Ram can have had to go to school, Ram को स्कूल जाना पड़ सकता था। नेक्स्ट है आपको पैसे देने पड़ सकते हैं, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो अच्छे से आपको ये फ्रेम करना है, प्रेजेंट क्या है पास्ट क्या है ये समझ के करना है। चलिए कैन भी हो गया कंप्लीट। प्रेजेंट पास्ट डिफरेंस जो है आप एकदम ध्यान से समझ लीजिएगा। जब पास पढ़ सकता है यानी कि can have to, और पास पढ़ सकता था यानी कि can have had to. ठीक है, एकदम बारीकी से आपको एक बार में नहीं समझ में आया दोबारा ज़रूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखें, अब कैन कंप्लीट हो गया, अब कुड है। कुड के तीन मीनिंग होते हैं, तीनों सेंस में हम यूज करना सीखेंगे। Could have, could have to, could have had to.
सारे यूजेस देखेंगे। चलिए नहीं देखते हैं। सबसे पहले कुड का यूज देखेंगे पॉसिबिलिटी और पोलाइट के लिए। मैंने आपको बताया था ना, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए वुड का भी यूज़ कर सकते हैं, कुड का भी यूज़ कर सकते हैं, मे का भी यूज़ कर सकते हैं। बट ज़्यादा पोलाइट कौन शो करता है? कुड शो करता है। ज़्यादा पोलाइट आपका कुड शो करता है। और पॉसिबिलिटी यानी कि संभावना, संभावना को भी कुड शो करता है। जैसे आप सेंटेंस को देखिए, कृपया आप दरवाज़ा खोलेंगे। आप पोलाइट रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना, कृपया आप दरवाज़ा खोलेंगे, कृपया आप वहाँ जाएंगे, कृपया आप मेरी मदद करेंगे, कृपया आप english बोलेंगे। तो इस तरह से आप किससे पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हो तो कुड का यूज़ करोगे। जैसे उसमें आप यूज़ कर देते हैं कुड यू प्लीज़, इस, अ, वुड यू प्लीज़, तो यहाँ पे कुड यू प्लीज़ का यूज़ कर सकते हो या फिर प्लीज़ का यूज़ आप लास्ट में भी कर सकते हो। जैसे सेंटेंसेस को देखिए कैसे बनाएंगे, हम बोलेंगे could you open the door please, could you open the door please, कृपया आप दरवाज़ा खोलेंगे, could you open the door please. या फिर आप इस तरह से बोल सकते हैं could you please open the door, इस तरह से भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर पॉसिबिलिटी की बात करें, पोलाइट रिक्वेस्ट कैसे करना है समझ में आ गया, इससे आप सेंटेंस बना सकते हो। पॉसिबिलिटी की बात करें, वह एक डॉक्टर बन सकता है। अब आपका मान लीजिए एक दोस्त है, आपके साथ पढ़ता था, बट पढ़ाई लिखाई में उसका बहुत ख़राब हालत था। आपके जहाँ 80% मार्क्स आते थे उसके 45-50% मार्क्स आते थे, यानी कि उसका पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं था। तो उसके पा-, मम्मी पापा उसे परेशान होकर उसे विदेश पढ़ने के लिए भेज दिए, ठीक है। अब विदेश से वो पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गया। अब डॉक्टर बन के आपके जहाँ, जहाँ आप रहते वहाँ पर आया, तो आपका एक दूसरा फ्रेंड आके बोल रहा कि तुमको पता है जो विदेश गया था हमारा फ्रेंड वो डॉक्टर बन गया। तो आप बोल रहे हैं कि वह एक डॉक्टर बन सकता है, लेकिन आपको पॉसिबिलिटी, आप 100% आप श्योर नहीं है कि वो डॉक्टर बन सकता है या नहीं, आपको इसमें संभावना है। आप सोच रहे पहले तो वो पढ़ता लिखता तो था नहीं, अब डॉक्टर बन गया, हो सकता है विदेश गया होगा तो डॉक्टर बन सकता है। तो आप ऐसा सोच रहे हैं, आपकी पॉसिबिलिटी है, बट आपको किसी ने बोला कि वो डॉक्टर बन गया, आप पूरा यकीन नहीं कर लिए कि वो डॉक्टर बन गया है या नहीं, आप पूरा यकीन नहीं किए हैं, आपको ये पॉसिबिलिटी है कि हाँ वो डॉक्टर बन सकता है, विदेश गया था पढ़ने के लिए, डॉक्टर बन सकता है। तो ये सेंटेंसेस को आप बोलोगे he could become a doctor, वो डॉक्टर बन सकता है। नेक्स्ट है, कृपया आप यहाँ आएंगे, सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए आगे देखें। नेक्स्ट कुड के यूजेस है सका, पाया। बहुत ही ज़्यादा ये यूज़ किया जाता है स्पोकन english में। ऐसे आप सेंटेंस बोलते हो ना, मैं वहाँ जा पाया, मैं अच्छे से लेक्चर दे पाया, मैं उससे मिल पाई, मैं वहाँ जा सके, मैं स्कूल जा पाई, मैं उससे बात कर पाई, ऐसे वाले सेंटेंस जिसके लास्ट में आपको सका या पाया नजर आए उसमें आपको सिंपली कुड का यूज़ कर देना है, या फिर आपके सेंटेंसेस में सकता था, सकता है के लिए कैन यूज़ करना है, सकता था के लिए कुड यूज़ करना है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, मैं उसकी मदद नहीं कर पाया, पाया आ रहा यानी कि कुड का यूज़ करेंगे, नेगेटिव सेंटेंस है, हम बोलेंगे I could not help him, I could not help him, मैं उसकी मदद नहीं कर पाया। वो english नहीं बोल पाया, या फिर वो english नहीं बोल सकता था, या फिर वो english नहीं बोल सका, तीनों में से कुछ भी आपके हिंदी वाले सेंटेंस में आ जाए आपको सकता, उसके लिए आपको कुड का यूज़ करना है। तो मैं english, वो english नहीं बोल पाया, आप इस सेंटेंसेस को बोलोगे he could speak English, he could speak English, वो english बोल पाया। नेक्स्ट टाइम मैं ये नहीं कर सका, ये सेंटेंस का आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। अब है could have to. Could have to का मतलब है, could have to का मतलब होता है पढ़ सकता है। अब आप बोलोगे मैम can have to का मतलब है तो पढ़ सकता है था, बिल्कुल पढ़ सकता है के लिए आप can have to का भी यूज़ कर सकते हो, could have to का भी यूज़ कर सकते हो, may have to का भी यूज़ कर सकते हो, might have to का भी यूज़ कर सकते हो। डिफरेंस समझिए, अगर आप थोड़ी हाई पॉसिबिलिटी की बात करते हो, ठीक है, पढ़ सकता है, तुम्हें स्कूल जाना पड़ सकता है, अगर आपकी हाई पॉसिबिलिटी रही यानी कि 90% की पॉसिबिलिटी रही तो वहाँ पर आपको can have to का यूज़ करना है। अगर आपकी 60 या 70% की पॉसिबिलिटी रहती है, ठीक है, 60 या 70% की पॉसिबिलिटी रहती है कि आपको स्कूल जाना पड़ सकता है, तो वहाँ पे आप could have to का यूज़ कीजिएगा। बट अगर आपकी पॉसिबिलिटी 50% की है तो वहाँ पर may have to का यूज़ कीजिएगा। अगर आपकी पॉसिबिलिटी 10 टू 20% बहुत ही लो पॉसिबिलिटी रहे तो वहाँ पे might have to का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये कंडीशन है, ये समझिएगा। मुझे पढ़ना पड़ सकता है, पॉसिबिलिटी हमारी 60 टू 70% की है, तो हम बोलेंगे I could have to, I could have to study, I could have to study, तुम्हें मुझे पढ़ना पड़ सकता है। उसे गाना गाना पड़ सकता है तो बोलेंगे he could have to, he could have to sing a song, he could have to sing a song, उसे गाना गाना पड़ सकता है। मुझे वहाँ आना पड़ सकता है, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। चलिए लास्ट और एक यूजेस बच गए, उसे भी कवर कर लेते हैं। अब हमारे could have had to, could have had to ये उसका पास्ट हो गया, पढ़ सकता था, पढ़ सकता है यानी कि could have to, पढ़ सकता था यानी कि could have had to, ठीक है। मुझे खाना बनाना पड़ सकता था, मान लो मम्मी कहीं बाहर घूमने गई, अब मैं बोल रही हूँ, अब मैंने सोचा कि मम्मी तो बाहर चली गई, अब मुझे खाना बनाना पड़ेगा, अब मम्मी लेकिन टाइम पर घर आ गई और मम्मी खाना बना दी। आपकी फ्रेंड आपको कॉल करके पूछ रही है कि तुम्हारी मम्मी आई, तुम्हें खाना बनाना पड़ा? तो आप बोल रहे कि अगर मम्मी नहीं आती तो मुझे खाना बनाना पड़ सकता था, मुझे खाना बनाना पड़ सकता था अगर मम्मी नहीं आई थी। तो पड़ सकता था पास्ट में हुआ, तो हम बोलेंगे I could have had to, I could have had to cook the food, I could have had to cook the food, मुझे खाना बनाना पड़ सकता था। नेक्स्ट है उसे गाना गाना पड़ सकता था, उसे गाना गाना पड़ सकता था पास्ट में, तो हम बोलेंगे she could have had to, she could have had to sing a song, he could have had to sing a song. Next है मुझे या वहाँ आना पड़ सकता था, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना। तो गाइस इसी के साथ अब आप बोलोगे कि मैम may might must भी तो समझा दीजिए। बिल्कुल, देखिए अब आप मेरी बातों को उतना मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप बहुत इंटेलिजेंट है, आप तुरंत समझ जाओगे। जहाँ जिस मॉडल, चाहे वो शुड हो, वुड हो, कैन हो या कुड हो, जो सिचुएशन आप यूज़ किए सभी में may might must का आप यूज़ कर सकते हो। कंडीशन ये रहेगा कि अगर आपके सेंटेंस में 50% की पॉसिबिलिटी रहती है, यानी कि संभावना रहती है, तो वहाँ मे का यूज़ कीजिएगा, वुड को रिप्लेस करके, कैन को रिप्लेस करके। अगर आपके, आ, इस, अगर आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी 10 टू 20% की रहती है तो might का यूज़ कीजिएगा, वुड, can, could, should को रिप्लेस करके। अगर 100% की पॉसिबिलिटी रही कि ज़रूर, अगर आपके सेंटेंस में ज़रूर आता है तो must का यूज़ कर दीजिएगा, चाहे जो सिचुएशन रहे। पढ़ सकता है, पढ़ सकता था, पढ़ेगा, पढ़, पढ़ा हो, पढ़ा होगा, जो सिचुएशन रहेगा सभी में आप may might must का यूज़ कर सकते हो सिचुएशन के हिसाब से। 50% की पॉसिबिलिटी में मे, 10 टू 20% की पॉसिबिलिटी में might और 100% जब आप, जब आपके सेंटेंस में श्योरिटी आए 100% की ज़रूर पक्का अवश्य आए, तो वहाँ पे must का यूज़ कीजिएगा, ठीक है। बाकी सब एकदम सेम है। तो ये इसी के साथ हम लोगों ने सारे modal verb कवर कर लिए। I hope आपको सभी modal verb समझ में आ गए। अगर नहीं समझ में आए तो दोबारा देखिएगा, क्योंकि अगर आपको english बोलना सीखना है तो modal verb का आना ज़रूरी है। वीडियो कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं मोटिवेट हो पाऊँ। और ये हमारा 75 डेज कंप्लीट हुआ, आज हम लोगों ने 75 डेज कंप्लीट कर लिया। कल से हम सिर्फ रिवीजन करने वाले हैं अलग-अलग टॉपिक की, तो आप तैयार हो जाइए रिवीजन करने के लिए। जो भी हम लोगों ने टॉपिक सीखा सभी के रिवीजन करेंगे बहुत ही ईजी वे में और बहुत ही शॉर्ट, बहुत ही शॉर्ट में। अगर आपने इससे पहले कॉस्टिव वर्ब वाले वीडियोस को विजिट नहीं किया तो लेफ्ट साइड क्लिक करके कॉस्टिव वर्ब को विजिट कर लीजिए और राइट साइड क्लिक करके आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर 75 डेज english speaking course को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि 75 डेज में आपकी इंग्लिश 100% इंप्रूव होगी अगर आपने सारे वीडियोस को वॉच किया तो, क्योंकि हम लोगों ने सभी टॉपिक को कवर किया है जो हमारी इंग्लिश बोलने में हेल्प करेंगे। अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट करो, मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिए, देन ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक ठीक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।